जी हाँ मेरे प्यारे बच्चों, आपका प्रतिभा पर्व 21-22 आपका लर्निंग आउटकम्स पर आधारित कक्षा सातवीं का आपका विषय विज्ञान, बिल्कुल आपका Science का आपका ये प्रतिभा पर्व का आपका पेपर है। ये आपके 17 January से आपका यहाँ पे प्रतिभा पर्व स्टार्ट हो रहा है। पहला पेपर आपका हिंदी का होने वाला है, सेकंड आपका यहाँ पे गणित का, ठीक है, इसके बाद सामाजिक विज्ञान का आपका लास्ट में यहाँ पे 24 आपका January का पेपर, आपका यही पेपर आने वाला है आपके विज्ञान वाले में, ठीक है। तो 24 January को ये पेपर आएगा, आपको पूरा पेपर अच्छे से आपको याद करना है। ढाई घंटे आपको समय दिए जा रहे हैं, यहाँ पे आपको पूर्णांक 50 अंकों का होने वाला है, तो सारे क्वेश्चन आपको अच्छे से रट कर जाना है। यही क्वेश्चन आपके प्रतिभा पर्व के पेपर में आने वाले हैं, ठीक है। तो सारे क्वेश्चन आपको मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ और साथ में आपको हर एक क्वेश्चन का यहाँ पे आंसर भी आपको प्रोवाइड कराऊंगा, ठीक है। तो चलो यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो वीडियो को दिल से लाइक करना है, साथ में चैनल को आपको सब्सक्राइब कर लेना है। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए क्या दिया गया है आपका क्वेश्चन, इसमें लिखा गया है बच्चों, पादपों से प्राप्त आपको होने वाले तंतु का आपको उदाहरण बताना है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, रुई दिया गया है, रेशम, ऊन और नायलॉन। तो आपको इसमें आंसर बताना है, क्या आपका आंसर होगा। आंसर की बात करें बच्चों तो यहाँ पे देखो आपका पहला आपका क्या लिखा है, रुई लिखा है। अब हम बता दें कि रुई जो है यहाँ पे आपका पौधे से प्राप्त होता है। आप जानते हैं कपास के पौधे से यहाँ पे रुई प्राप्त होता है। और रेशम की बात करें तो रेशम आपका यहाँ पे कीड़े से प्राप्त होता है। किससे? एक रेशम आपका मलबेरी एक आपका पौधा होता है, वहाँ पे उसके कीड़े से प्राप्त होता है रेशम। और ऊन की बात करें तो ऊन आपका किससे, आपका भेड़ बकरी आपका इनसे प्राप्त होता है। नायलॉन क्या है आपका यहाँ पे प्राकृतिक रेशा कहलाता है। तो पादप की बात कर रहा है इसलिए आपका इसमें राइट आंसर आपको रुई हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन आ जाता है। क्या क्वेश्चन लिखा गया है, विटामिन डी की कमी से होने वाले आपको रोग बताना है। तो विटामिन डी मतलब क्या होता है, आपका सूर्य का प्रकाश। तो सूर्य का प्रकाश किसकी कमी से आपका होता है, आपका रिकेट्स। देखिए आपका रिकेट्स मतलब क्या होता है, आपका हड्डी मजबूत नहीं होता है इससे, ठीक है। विटामिन डी कमी हो जाती है तो बच्चों क्या हो जाएगा, रिकेट्स आपका एक बीमारी हो जाती है, आपने देखा होगा। और यहाँ पे बेरी बेरी आपका होता है विटामिन बी के कमी से, और स्कर्वी विटामिन सी के कमी से, और घेंघा आपका यहाँ पे आयोडीन की कमी से होता है, ठीक है। आपको इस प्रकार से याद रखना है। अब देखो आपका यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आता है, क्वेश्चन नंबर थ्री। यहाँ पे निम्न में से कौन से पौधे की जड़ मूसला जड़ नहीं होती है। मूसला जड़ मतलब क्या होता है, वहाँ पे आपको ऑप्शन देखकर बताते हैं। तो देखो ये जो आपका क्वेश्चन लिखा गया है, आपको इसमें पहले नीम लिखा गया है, सेकंड आपका इसमें आम लिखा है, तीसरा आपका पीपल और चौथा आपका गेहूं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आपका नीम में जड़ होता है, आम में भी जड़ होता है और पीपल में भी। ये आपके क्या है, मूसला जड़ होते हैं। और लेकिन गेहूं की बात करें तो ये आपका क्या है, आपका यहाँ पे आपका जो आ जाता है ये रबी की फसल है। तो आपको इसका आंसर डी नंबर लगाना है। क्वेश्चन नंबर चौथा देखिए, निम्न में से कौन सा पदार्थ विद्युत का चालक है। चालक मतलब जिसमें आपको क्या हो, विद्युत प्रवाहित हो जाए, बह जाए, है ना। तो यहाँ पे देखिए रबड़ में तो बिल्कुल नहीं बहेगा, तार को देखते हैं आपका रबड़ का बना होता है, यानी कि आपका ये बिल्कुल आंसर नहीं होगा जिसमें से आपका प्रवाह हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद लोहा, इसके बाद देखिए प्लास्टिक में भी क्या होगा आपका यहाँ पे प्रवाहित नहीं होगा विद्युत, और ना ना तो लकड़ी में, ठीक है।
अब हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, मतलब कि इसका राइट आंसर आपका क्या होगा बच्चों, आपका लोहा। लोहा में बिल्कुल आपका विद्युत प्रवाहित हो जाएगा, ठीक है। गलती से भी आप लोहे के डंडे से क्या है तार को टच मत करिएगा। आप रबड़ से करेंगे कोई दिक्कत नहीं, प्लास्टिक से करेंगे, लकड़ी से करेंगे, सूखी लकड़ी है तो आपको वहाँ पे करंट नहीं लगेगा। अब देखो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, तेल लगा कागज है, कैसा है? तो तेल लगा कागज क्या होता है, देखिए पारदर्शी मतलब जिसे आर पार देखा जा सके, अपारदर्शी मतलब जो है आर पार देखा जाएगा ही नहीं, और पारभासी मतलब हल्का फुल्का आपका देखा जा सकता है, धुंधला टाइप का, ठीक है। तो यहाँ पे तेल लगा कागज मतलब क्या होता है, देखेंगे तो आपको हल्का फुल्का धुंधला टाइप से आपको दिखेगा, यानी कि आपका यही आपका राइट आंसर होगा। क्या होगा आपका, पारभासी यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। आपको आंसर यहाँ पे पाँच का ये लगाना है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दो, बहुत मेहनत लगता है आपको ये वीडियो पहुंचाने के लिए, ठीक है। यही क्वेश्चन आपके पेपर में आएंगे, इसलिए आपको हर एक क्वेश्चन को अच्छे से रट कर जाना है। इसके बाद देखो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या लिखा है। क्वेश्चन यहाँ पे दिया है, जब किसी वस्तु को इस प्रकार गति है कि उस वस्तु की किसी नियत स्थान से दूरी समान है तो इस प्रकार की गति कहलाती है। तो आपको बताना है आंसर, आपको यहाँ पे वर्तुल गति आपको यहाँ पे लिख देना है, ठीक है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर सातवां, मरुस्थल में मुख्य रूप से पाए जाने वाला पौधा कौन सा है? तो मरुस्थल में क्या आपका यहाँ पे कैक्टस, ये आपका कांटेदार पौधे कहलाते हैं। तो ये आपके नांग फनी आपके जाति का पौधा है, तो इसलिए आपका यहाँ पे आप जानते हैं ये कहाँ उगते हैं, आपके उगते हैं मरुस्थल में, जहाँ एक क्या होता है चारों ओर रेत ही रेत होता है। और गुलाब देखिए, गुलाब बिल्कुल आपका मरुस्थली पौधा नहीं है, गेंदा आपके हर घर में आपको मिल जाएगा, ठीक है। गुड़हल भी मिल जाएगा, गेंदा भी मिल जाएगा, गुलाब भी मिल जाएगा आपके घर के आसपास। इसके बाद आपका आठवां क्वेश्चन आता है, स्वतंत्रतापूर्वक लटका हुआ छड़ चुंबक सदैव कैसे ठहरता है? तो आप यदि चुंबक की बात करेंगे तो आपका हमेशा कैसे ठहरता है, आपका उत्तर से दक्षिण, ठीक है। जो जैसे आपका कोई एक गोला गोला आपका चुंबक देखे होंगे, ठीक है, तो कैसे ठहरेगा आपका उत्तर आपको ऊपर रहता है और आपका दक्षिण नीचे रहता है, यानी कि उत्तर से दक्षिण इस प्रकार से ठहरता है। तो आंसर आपका यहाँ पे इसमें खुद दिया गया है, ठीक है, आप इसमें देख सकते हैं उत्तर से आपका दक्षिण दिशा आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद देखिए नवा क्वेश्चन, वह खनिज जिसकी कमी से घेंघा रोग होता है। तो घेंघा किससे होता है, आयोडीन की कमी से। ये क्वेश्चन ऑलरेडी आपको मैं पहले बता चुका हूँ। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर दस, विद्युत सेल में टर्मिनल कितने होते हैं? तो टर्मिनल की बात जब भी बात की जाएगा तो आपको यहाँ पे दो होंगे। आपने देखा होगा आपका सेल जैसे कि आपका इस प्रकार से बना होता है, ठीक है, मैं आपको समझा दे रहा हूँ ऐसे करके। तो यहाँ पे आपका स्विच लगा होता है और यहाँ पे देखेंगे आप तो आपका इस प्रकार से यहाँ पे एक ऐसा टर्मिनल रहेगा, ठीक है। तो एक क्या होगा, इधर से आपका यहाँ पे धनात्मक बहेगा और इधर से आपका माइनस यानी कि ऋणात्मक। तो इस प्रकार से आपके यहाँ पे दो टर्मिनल हो गए, धनात्मक और ऋणात्मक यहाँ पे आपका हो जाएगा। इसके बाद देखिए आपका ग्यारहवां क्वेश्चन क्या दिया है, दर्पण में प्रतिबिंब दिखना किस परिघटना का उदाहरण है? तो दर्पण में जो आपका प्रतिबिंब दिखता है बच्चों, यहाँ पे आपका होता है वो आपका परावर्तन। क्या होगा आपका यहाँ पे परावर्तन, रिफ्लेक्शन आपका इसमें करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलो इसके बाद देखते हैं आपका वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दो, ठीक है। बहुत मेहनत लगता है तब जाकर ये वीडियो आप तक हम पहुंचा पाते हैं।
और साथ में आपको यहाँ पे बेल आइकन भी प्रेस कर लेना, जिससे लगातार आपको जो है लगातार आपको हर एक वीडियो का आपका नोटिफिकेशन मिलती रहे। इसके बाद देखो आपका यहाँ पर बार बार क्वेश्चन आता है। क्वेश्चन क्या दिया है आपका यहाँ पे दिया गया है कि लंबाई का मात्रक, मानक मात्रक क्या होता है। तो आप जानते हैं छः आपके मूल मात्रक होते हैं, तो छः में से आपका एक लंबाई भी है, तो लंबाई का आपका यहाँ पे मीटर होता है, ठीक है। और द्रव्यमान की बात करें तो आपका यहाँ पे किलोग्राम होता है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर तेरहवा, घुटने व कोहनी में पाए जाने वाले आपको यहाँ पे संधि बताना है। तो संधि आपके बहुत प्रकार के होते हैं, कंदुक खल्लिका भी होता है, धुराग्र होता है, हिंज होता है, या फिर आपके और इससे अधिक है, ठीक है। तो इसमें देखिए जब भी आपका कोहनी और घुटने की बात करेंगे तो वहाँ आपका एक क्या होता है, हिंज, हिंज संधि कहलाता है, ठीक है, जिसे आपको पाइवट कहते हैं। तो आपको ये आपका पाइवट हो जाएगा, तो पाइवट को ही आपका हिंदी में आपका हिंज कहा जाता है, ये आपका इसका करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद चौदहवां क्वेश्चन, यहाँ पे पेरिस्कोप किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो आंसर आपको यहाँ पे रिफ्लेक्शन यानी आपका परावर्तन इसमें भी आपको लगाना है। इसके बाद देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अपवर्तन की बात करें तो आपका आकाश में तारे टिमटिमाना आपका ये अपवर्तन की घटना से होता है, ठीक है। इसके बाद देखिए तापीय प्रभाव क्या होता है, ताप कोई चीज़ गर्म होती है वो आपका तापीय होता है। चुंबकीय प्रभाव क्या होता है, चुंबक का प्रभाव होना चाहिए, ठीक है। तो आपको देखिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, पंद्रहवा, निम्न में से कौन सा मांसाहारी जंतु नहीं है, तो जानते हैं कि गाय, गाय आपका मांसाहारी जंतु बिल्कुल नहीं है, ये आपका मांस का सेवन नहीं करते, चारे का घास का प्रयोग करती है। लेकिन शेर देखिए, बाघ देखिए और बिल्ली देखिए, बिल्ली आपका यहाँ पे चूहे को खाता है, बाघ यहाँ पे बहुत सारे आपके छोटे जानवरों को खाता है और शेर भी खाता है, खुद ये आपका रा, राजा है और मांसाहारी है। इसके बाद आपका सोलहवां क्वेश्चन दिया है, ज्यामिति बॉक्स में स्केल में कितने सेंटीमीटर का होता है, तो मैं बता दूं आपका यहाँ पे कितने होते हैं, इसमें आपके पंद्रह सेंटीमीटर इसमें टोटल आपका होता है। आपने पढ़ा होगा, उसमें देखा होगा, जीरो से स्टार्ट होता है, वन से लेकर आपका लास्ट में यहाँ पे फिफ्टीन तक होता है। आपको ये आपको याद करके रखना है। इसके बाद देखिए आपका सत्रहवां क्वेश्चन क्या दिया है, निम्न में से किसकी छाया नहीं बनेगी, आपको ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या है, इसमें दिया है वृक्ष दिया है, हाथ की हथेली, कांच और दीवार। तो छाया किसकी नहीं बनेगी, जो आपका पारदर्शी होगा। पारदर्शी आपके यहाँ पे देखिए कांच आपका क्या है, पारदर्शी है, तो इसका छाया कहाँ से बनेगा, लेकिन वृक्ष का आपका छाया बिल्कुल बनता है, हाथ की हथेली का भी बनेगा, धूप रहेगा तो, और दीवार का भी छाया बनता है, ठीक है। तो आपका आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा। और इसके बाद आपके यहाँ पे अठारहवां क्वेश्चन, पेरिस्कोप बनाने के लिए किस दर्पण का प्रयोग करते हैं, तो आपको इसमें आंसर आपको समतल दर्पण कर देना है, सी नंबर इसमें करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद आपका उन्नीसवां क्वेश्चन, सोनू की छाया उसके पैरों में है, कहाँ पे है, पैरों में। तो पैरों में कब होगी, जब आपका यहाँ पे सूर्य जो है, देखिए इसमें आपको समझा दे रहा हूँ, ये आपका सूर्य है, तो सूर्य यदि आपका सीधा पड़ेगा आपको, आपको यहाँ पे लड़का कोई खड़ा हुआ है, तो आप जैसे ये लड़का खड़ा हुआ है तो क्या होगा, जब इसके ऊपर आपका सूर्य का प्रकाश पड़ेगा तो पैरों पे तभी आएगा जब क्या होगा, आपका दोपहर का समय होगा। यदि शाम का समय होगा, सुबह का, तो आपको वहाँ पे क्या होगा, आपका बड़ा आपका आकृति बड़ा आपका छाया बनेगा, यानी कि आपका यहाँ पे आंसर क्या होगा, दोपहर का समय हो जाएगा। इसके बाद देखिए बीसवां क्वेश्चन, ऊपर से नीचे गिरते पत्थर की गति कैसी होती है? तो आपका ऊपर से नीचे जब भी आपका गिरेगा तो आपका यहाँ पे सरल रेखीय होगा। कैसा होगा आपका, सरल रेखीय हो जाएगा, ठीक है, सीधा गिरेगा। कोई पत्थर आप ऊपर से ऐसे गिरेगा नीचे तो ऐसे गिरेगा सीधा, तो आपका ये सरल रेखीय कहलाता है। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे इक्कीसवां क्वेश्चन, पुष्प का वह भाग कौन सा है जिसमें जो तितलियों को अपनी ओर आकर्षित करता है? तो आपको इसमें आंसर आपको पंखुड़ियाँ आपका बी नंबर लगाना है। यही देख के आप क्या होते हैं, आपके जो यहाँ पे आपके तितलियाँ होते हैं वो देखकर रंग बिरंगे देखकर पंखुड़ियों को आकर्षित हो जाते हैं। इसके बाद देखिए आपका बाईसवां क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा प्राकृतिक आपका तंतु नहीं है? तो देखिए प्राकृतिक आपका यहाँ पे रुई कपास से निकलेगा, जूट आपका यहाँ पे, ठीक है, जूट आपका हो गया, इसके साथ पटसन भी हो गया, लेकिन यहाँ पे पॉलिएस्टर आपका क्या है, संश्लेषित आपका यहाँ पे रबर कहलाता है। तो ये आपका क्या होता है, कृत्रिम होता है, यानी कि यही आपका प्राकृतिक तंतु नहीं होगा। आंसर आपको यहाँ पे डी नंबर पर लगाना है, आपको ये याद करके रखना है, ठीक है। आप चलो यहाँ पे चलते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे आपका अगला क्वेश्चन है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके ही यहाँ से जाना है। इसके बाद आपका यहाँ पे तेईसवां क्वेश्चन दिया गया है, क्या क्वेश्चन है, निम्न में निम्न में से कौन सा रेशा त्वचा के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? तो त्वचा के लिए सबसे ज़्यादा आपको जो यहाँ पे उपयुक्त कौन सा होता है, देखिए ये सभी आपके संश्लेषित है यानी कृत्रिम है, तो ये आपके यहाँ पे त्वचा के लिए आपके उपयुक्त नहीं है। लेकिन आप बात करें कपास, तो कपास आपका प्राकृतिक होता है, तो कपास आपका प्राकृतिक है, इसीलिए आपका यहाँ पे आंसर आपका यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, डी नंबर हो जाएगा, ठीक है। आपको ये आंसर लगाना है। इसके बाद देखिए आपका चौबीस क्वेश्चन, जल में विलय नहीं है, तो शक्कर जल में बिल्कुल घुल जाएगा, नमक घुल जाता है, नींबू का रस घुल जाएगा, लेकिन आपका यहाँ पे जो क्या है लकड़ी है, क्या है लकड़ी आपका यहाँ पे आपका नहीं घुलेगा, ठीक है। तो आपको यही आंसर करना है। और इसके बाद आपका लास्ट क्वेश्चन, पेरिस्कोप में उपयोग किए जाने वाले समतल दर्पण और एक दूसरे से कितने कोण पर स्थित होते हैं? तो आपको यहाँ पे 45 डिग्री आपको लगाना है, ठीक है। तो आगे जो भी क्वेश्चन आपके नेक्स्ट पार्ट में बताए जाएंगे, आपको अभी इतने क्वेश्चन अच्छे से याद करना है। और यदि आपने अभी और आपके यहाँ पे मैथ के, हिंदी के, आपके इंग्लिश के सब्जेक्ट के नहीं देखे, सामाजिक विज्ञान के, तो जल्दी से जो है चैनल पर जाकर आप देख लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। वीडियो पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, वीडियो को लाइक कर दो, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। जय हिंद, जय भारत।